हेलो बच्चों, स्वागत है आपका Pie Classes by Sachin Malik में। आज का टॉपिक Class 8 के लिए Worksheet no. 4, जयमितिय संरचनाओं का परिचय हम पहले कर चुके हैं, अब इसमें भाग 2 आ गया है। क्या कहता है? त्रिभुज के प्रकार, उनकी भुजाओं के आधार पर और उनके कोणों के आधार पर। तो भुजाओं के आधार पर देखो, समबाहु त्रिभुज होती है, यानी कि जिस त्रिभुज की सारी भुजाएं आपस में बराबर हों उसको हम समबाहु त्रिभुज कहते हैं। समद्विबाहु त्रिभुज बराबर हों, कोई सी भी दो भुजाएं बराबर हो सकती हैं, जरूरी नहीं ऊपर वाली हो, कोई सी भी दो भुजाएं बराबर हो सकती हैं तीनों में से। विषमबाहु जिसकी कोई भी भुजा आपस में बराबर ना हो, यानी तीनों भुजाओं की लंबाइयाँ हमारी अलग अलग हों। तो ये तो हो गई भुजाओं के आधार पर। इधर आ गया कोणों के आधार पर। न्यून कोण त्रिभुज जिसके सभी कोण 90 डिग्री से कम होते हैं, ये हम आंखों से देख के ही पहचान सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। समकोण त्रिभुज जिसमें एक कोण, कम से कम एक कोण, और एक ही कोण हो सकता है किसी भी त्रिभुज में 90 डिग्री का, इससे ज़्यादा हो ही नहीं सकते हैं। अधिक कोण जिसमें एक कोण अधिक हो, अधिक कोण हो, किसी भी त्रिभुज में एक ही कोण अधिक कोण हो सकता है, एक ही कोण समकोण हो सकता है, बस ये ध्यान रख लेना। आगे देखो ये कहता है इधर, हम त्रिभुज का नाम अपने अनुसार रख सकते हैं, अर्थात क्या कहने का मतलब है, हम त्रिभुज का नाम अपने अनुसार रख सकते हैं। जैसे इन्होंने के एल एम रख लिया, अब के एल एम इसको हम के एल एम भी पढ़ सकते हैं, एल एम के भी पढ़ सकते हैं, एम के एल भी पढ़ सकते हैं। ये कुछ भी हम इसको देखो, ये इतने सारे इन्होंने नाम दिए हैं, इसको किसी भी ऑर्डर में हम ले सकते हैं। के एल एम भी ले सकते हैं, के एम एल भी ले सकते हैं, वो हम अपनी भुजाओं अपनी इच्छा के अनुसार इनको ले सकते हैं। तो ये सारे त्रिभुज समान हैं, इस त्रिभुज के कोणों और भुजाओं के नाम लिखिए। अब कोण और भुजाओं के नाम अगर लिखने हैं तो देखो, भुजा पहले भुजा के एल हो गई, भुजा एल एम हो गई और के एम हो गई। क्या क्या हो गई, के एल, एल एम और के एम, ये तो भुजाएं हो गई। और ये कोण हो गए, कोण हो गया एक तो के, एक हो गया एल और एक हो गया एम। ये तो शॉर्ट फॉर्म है, अदरवाइज मान लो मुझे ये वाला एंगल लिखना है तो ये बीच में आ रहा के, तो एल के एम, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ एल के एम, और ये जो निशान है कोण का निशान है। ऐसे ही अगर इस एंगल को लिखना पड़ेगा तो के एल एम, जो बीच में लाइन, जो बीच में पॉइंट आता है यानी एंगल उसके ऊपर बना हुआ है। ऐसे ही इस वाले को भी आप लिख सकते हो। अभी चतुर्भुज के बारे में बाद में बात करेंगे। इधर देखो कुछ कह रखा है, कुछ क्वेश्चन पूछ रहा है, कहता है क्या किसी त्रिभुज में दो कोण समकोण हो सकते हैं? नो, नहीं हो सकते। क्या त्रिभुज के प्रत्येक कोण 60 डिग्री 90 से कम? हाँ, यस, हो सकते हैं। दो कोण समकोण नहीं हो सकते। क्या किसी त्रिभुज में दो अधिक कोण हो सकते हैं? नहीं, अभी मैंने आपको बताया।
एक त्रिभुज बनाइए, उसकी माध्यिका दिखाइए। देखो ये जैसे ये त्रिभुज बना हुआ है तो किसी भी शीर्ष को सामने वाले के मिड पॉइंट से, इसके मिड पॉइंट से हम इसको मिला देंगे, ये हमारी माध्यिका बन जाएगी। ऐसे अगर इससे इसके मिड पॉइंट को मिलाते हैं तो एक माध्यिका हमारे पास ये भी बन जाती है। ऐसे एम से बनाते हैं तो ये भी हमारी, और ये एक ही बिंदु से होकर गुजरती हैं। ठीक है, बना के देख लीजिए चाहे अपना आप। आ क्या था, एक त्रिभुज में कितनी माध्यिका हो सकती हैं? तो तीन माध्यिका हो सकती हैं, क्योंकि तीन ही बिंदु होते हैं, तीनों बिंदु से हम माध्यिकाएँ खींच सकते हैं। इसमें आपको सिर्फ एक माध्यिका दिखानी है, इसमें आपको तीन माध्यिकाएँ बतानी है। चलिए नेक्स्ट है हमारे पास, अब चतुर्भुज के बारे में सीखते हैं। कहता दिए गए चतुर्भुज का नाम लिखें, सभी भुजाएं, सभी कोण और सभी विकर्ण। देखो D A B C D, चतुर्भुज का नाम लिख दिया हमने ए बी सी डी, ये लिख दिया। इसके अलावा आप बी से भी शुरू कर सकते हो, सी से भी, डी से भी, कहीं से भी शुरू कर सकते हो। सारी भुजाएं लिख दो, ए बी है एक तो इधर वाली, एक ये बी सी हो गई, ठीक है, एक हमारे पास ये हो गई सी डी हो गई, और एक हमारे पास ए डी हो गई। सारे कोण लिख लो, कोण ए शॉर्ट फॉर्म में लिख दो, कोण बी, कोण सी और कोण डी। सभी विकर्ण, विकर्ण ये वाली लाइन है ये, तो ए सी हो गया एक विकर्ण और एक बी डी हो गया। तो इस तरह से हम इनको लिख सकते हैं। देखो चतुर्भुज, चतुर्भुज ये ना चार भुजाएं होती हैं जिसकी, और इनके सभी कोणों का योग 360 होता है। समांतर चतुर्भुज इस टाइप का होगा, आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, यानी ये भुजा बराबर होंगी, ये भुजा इसके बराबर होंगी और समांतर भी होंगी। समांतर कौन सी रेखाएं होती हैं जो आपस में कभी नहीं मिलती। आमने सामने की भुजाएं समांतर व बराबर और आमने सामने के कोण भी बराबर, यानी ये कोण इस कोण के बराबर और इधर वाला कोण इधर वाले कोण के बराबर। वर्ग, वर्ग में बिल्कुल ऐसा ही होता है, बिल्कुल सेम टू सेम, बस इसमें चारों भुजाएं बराबर होती हैं और चारों कोण भी आमने सामने की भुजाएं समांतर, प्रत्येक भुजा बराबर और प्रत्येक कोण 90 डिग्री का। आयत बिल्कुल ऐसी होती है, अगर इसके मैं सारे कोण 90 डिग्री का कर दूं तो हमारे पास आयत बन जाती है, यानी आयत भी समांतर चतुर्भुज ही है अगर उसके सारे कोण 90 डिग्री के कर दिए जाएं। ऐसे ही वर्ग भी समांतर चतुर्भुज है अगर उसके सारे कोण 90 डिग्री के कर दिए जाएं और सारी भुजाएं बराबर कर दी जाएं। तो चलिए आओ जाने, कहता समचतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज तथा पतंग की आकृति बनाइए, माप ज्ञात कीजिए। क्या क्या बताना, प्रत्येक भुजा, प्रत्येक विकर्ण और प्रत्येक कोण। देखो सम समचतुर्भुज, समचतुर्भुज क्या होता है, जिसकी सार, सारी भुजाएं समान होती हैं, ये ऐसे होता है समचतुर्भुज। समचतुर्भुज भी समांतर चतुर्भुज है जिसमें चारों भुजाएं बराबर होती हैं। समलंब चतुर्भुज कैसा ही बना लो, जिसमें इस तरह से, इसमें कोई भी दो भुजा समांतर होंगी, मान लो ये भुजा और ये भुजा हमारे पास समांतर है, ये समान, ये समलंब चतुर्भुज हो गया। अब पतंग, देखो पतंग में क्या होता है, पतंग इस टाइप की आकृति होती है। पतंग में ये ये पतंग में क्या होता है, ये वाली भुजा और ये वाली भुजा, ऊपर वाली दोनों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं और नीचे वाली दोनों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। तो इनको आप अपनी कॉपी में बनाना और उनकी फिर स्केल से नाप कर लिखना कि ये क्या क्या चीज़ है। और विकर्ण आपको पता ही है, ये वाले सब, ये सब विकर्ण होते हैं सभी चतुर्भुज में, ये सब होते तो सब चतुर्भुज ही हैं। आगे कहता अपने अवलोकन के आधार पर उपरोक्त आकृतियों के गुणधर्म लिखो, इनकी चर्चा अपने अध्यापक से करो। तो गुणधर्म क्या लिखना था, जैसे हमने ये बनाया था समचतुर्भुज, इसकी चारों भुजाएं समान होती हैं, यानी कि ये वाले सारे गुण इसमें होते हैं। फ़र्क क्या है, इसमें आमने सामने की भुजाएं समांतर होती हैं और बराबर, इसमें आमने सामने की नहीं, सभी भुजाएं आमने सामने की भुजाएं समांतर होती हैं और सभी भुजाएं बराबर होती हैं। बाकी सारे गुणधर्म यही होते हैं, गुणधर्म यही होते हैं जो लिखे हुए हैं, ठीक है। और समलंब में, समलंब में क्या हो जाएगा, समलंब इस तरह का था, इसमें कोई भी दो सम्मुख भुजाएं समांतर होती हैं, इसके ये गुणधर्म है, बराबर कुछ नहीं होता। पतंग में संग आसन्न भुजाएं, ठीक है, आसन्न का मतलब साथ वाली भुजाएं, ये ये वाली भुजा और ये वाली भुजा समान होती हैं। इसी प्रकार ये भुजाएं समान होती हैं और विकर्ण जो होते हैं एक दूसरे को नब्बे डिग्री पर काटते हैं। क्या समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर होते हैं? ये नहीं होते बराबर। क्यों? ये देखो हमें देखने से पता चल रहा है ये बड़ा है और ये हमारा छोटा है। हाँ, इसके बराबर हो जाते हैं, इसके भी बराबर हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि चारों तरफ से आकृति एक जैसी है, तो इसके बराबर नहीं होते। तो बस इस तरह से आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। इसकी अच्छे से अपनी कॉपी में करो और अपने अपने टीचर को व्हाट्सएप पर सेंड कर दो। धन्यवाद।